नमस्कार प्यारे किसान साथियों, desi jamidar यूट्यूब चैनल पे एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम आपको दिखाएंगे ऐसी मशीन जो मोटे से मोटी लकड़ी को भी पीस के और बुरादे के अंदर बदल देती है। ये लगभग आपका 9 से 10 इंच तक का अगर लकड़ी का कोई पीस है उसको भी काट के और बुरादे के अंदर कन्वर्ट जो है वो कर देती है। पूरी जानकारी जो ट्रैक्टर के जो चालक है उनसे भी हम लेंगे कि कैसे कैसे ये मशीन काम करती है और कैसे ये लकड़ी के बुरादे को जो है वो आ, मतलब लकड़ी की जो डालियाँ टहनियाँ मोटी मोटी उनको भी क्रश करके और बुरादे के अंदर कन्वर्ट कर देती
इससे पहले हम मशीन के बारे में जान लेते हैं कि ये काम कैसे करती है।
अब अगर हम मशीन की बात करें तो इसके ये पूरा फ्लाई व्हील का सेट है जो, जो पूरे लोड को डिस्ट्रीब्यूट करता है, मतलब स्टोर करता है पूरे लोड के टाइम पे। ब्लेड की अगर मैं थिकनेस की बात करूं तो 10 एम एम मोटा लगभग ब्लेड है और काफ़ी शार्प एक फीट का लंबा ब्लेड है इसके अंदर, क्योंकि अगर 10 इंच तक की लकड़ी है तो पूरी लकड़ी पे बराबर लोड आए, इसलिए 12 इंच तक का लगभग जो है इसके ऊपर ब्लेड दे रखा है जो आसानी से लकड़ी को काट सकता है। काफ़ी शार्प ब्लेड है, रोज प्रतिदिन जो है ये ब्लेड चेंज होते हैं। उसी के साथ काफ़ी हैवी फ्लाई व्हील है ताकि कितनी भी मोटी लकड़ी आने के ऊपर जो चक्का है इसकी रोटेशन रुके ना, इसलिए काफ़ी हैवी फ्लाई व्हील दे रखा है। इसी फ्लाई व्हील के अंदर इन्होंने डबल काम दे रखा, फैन की तरह ये बीच में पत्तियां देके, ये पत्तियां यहाँ पे हवा का काम करती हैं और उस हवा से जो है जितना भी मटेरियल कट होता है उसको ऊपर की तरफ फेंक देती है ताकि जो बाहर की तरफ सारा जो कचरा है वो निकल जाए। और इसी तरीके से मशीन काम करती है। नॉर्मल जो पीटीओ ऑपरेटेड मशीन है, पचपन हॉर्स पावर का मिनिमम ट्रैक्टर उसके ऊपर ये ऑपरेट होती है, सारी बेल्ट ड्रिवन है टोटली। फसल रबी हो या खरीफ, हर सीजन में अपने ट्रैक्टर को टॉप कंडीशन में रखने के लिए मैं इस्तेमाल करता हूं गल्फ कंपनी का XHD supreme plus पंद्रह डब्ल्यू चालीस ऑयल। ये ऑयल ट्रैक्टर की ताकत को 600 से 1000 घंटे तक बरकरार रखता है। इंजन को साफ और ताकतवर बनाए रखने के साथ ये गंदगी और जमावट को रोकता है, जिससे मुझे मिलती है बेहतरीन परफॉर्मेंस और मैं अपनी खेती को आसानी से कर पाता हूँ।
तेल के लगातार इस्तेमाल होने से तेल मोटा होता है, जिससे
इंजन की लाइफ के ऊपर प्रभाव पड़ता है, लेकिन Gulf XHD supreme plus पंद्रह डब्ल्यू चालीस इस परेशानी से भी किसान को निजात दिलाता है। तो दोस्तों, खेती के इस महत्वपूर्ण समय में आप भी अपने ट्रैक्टर को Gulf XHD supreme plus पंद्रह डब्ल्यू चालीस के साथ एक नई ताकत दीजिए और पाइए बेहतर उपज। गल्फ ऑयल, ट्रैक्टर के लिए भरोसा और किसानों के लिए विश्वास। तो ये इसका जो है वो कंप्लीट मैकेनिज्म है, कैसे क्या कुछ काम करती है। और पचपन हॉर्स पावर का जो ट्रैक्टर इन्होंने लगा रखा है ताकि कितना भी लोड पड़ने पे जो है वो लकड़ी वगैरह जो है उसकी कटाई ना रुके और 10 से 12 इंच तक का इजीली ये मोटे लकड़ को भी क्रश कर देते हैं। अगर इसके मैकेनिज्म की बात करूं तो इसके अंदर जो है ये मेन ड्रिवन शाफ्ट का गियर बॉक्स है। यहाँ पे इस गियर बॉक्स से यहाँ पे ये स्टॉप पॉइंट है और अगर इसको पूरा पीछे लेके जाते हैं तो जो लकड़ी की फीडिंग वाले जो आपके ये हैं रोलर्स, ये रिवर्स घूमना शुरू कर देते हैं। ब्लेड आपका एक ही दिशा में चलता है, लेकिन इस गियर की सहायता से जैसे थ्रेसर में होता है, जो फीडिंग वाला गियर है वो सारा बैक करके और फंसी हुई लकड़ी को वापस निकालने का ये वाला गियर लीवर जो है ये काम करता है। तो, तो नमस्कार भाई साहब, एक बार भाई आप एक बार अपना छोटा सा परिचय हमारे किसान साथियों को दे दें।
नमस्कार भाई साहब। हाँ जी। भाई साहब मेरा नाम शिंदर सिंह है, गांव पीरावली, डिस्ट्रिक्ट हिसार। हांसी में कुतरा करने लग रहे हैं जी।
ओके, तो ये भाई बेसिकली जो लक्कड़ होते हैं मोटे, जो कोई भी झाड़ी वगैरह होती है, उनको क्रश करके और बुरादे में बदलने का काम करते हैं। तो ये, ये मशीन चलाते हैं। तो भाई साहब ये मशीन जो है ये कितने एचपी के ट्रैक्टर के ऊपर चलती है?
पचास साठ पचपन साठ पचास तक कम ही खींचता है, साठ पचपन हो इस हॉर्स पावर का
50 से 60 एचपी के ट्रैक्टर के ऊपर ये मशीन चलती है। मतलब 55 या 60 हॉर्स पावर का जो ट्रैक्टर है वो इसके लिए होना चाहिए।
चाहिए इसको।
और इसके अंदर कितनी मोटी तक जो लकड़ी है वो आप आसानी से क्रश कर सकते हैं?
कम से कम हो सकती है नौ दस इंची
9-10 इंच तक का जो लकड़ी का, अ, डाला है या कोई भी टहनी है उसको आसानी से क्रश कर देती है। तो क्रश किए हुए मटेरियल का ये कहाँ पे जाता है?
जो भट्ठे पे।
ये भट्ठे वगैरह पे जाता है। तो बेसिकली गांव वगैरह में जो झाड़ियां वगैरह होती हैं जिनका कोई यूज नहीं होता है, उनको ये क्रश करके लेके जाते हैं और उनको भट्ठे के ऊपर जो सेल करने का काम करते हैं।
हाँ हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी।
तो ये, अ, जो मशीन है, ये मशीन के अंदर ये जो ब्लेड्स हैं, कितने ब्लेड का क्या कुछ सेट लगता है?
ये पाँच हजार का सेट है।
5000 का सेट लगता है एक ब्लेड का। चार ब्लेड का, तीन ब्लेड आते हैं।
नहीं तीन तीन आते हैं, तीन ब्लेड आते हैं इसके अंदर, रोज के चेंज होते हैं जी।
और ये ब्लेड रोज आपको चेंज करने पड़ते हैं ब्लेड।
करते हैं
और, अ, इसमें अगर मैं बात करूं ट्रैक्टर के तेल की खपत की, तो कितना ट्रैक्टर दिन में तेल पी जाता है?
दो हजार का, अठारह दो हजार लगभग।
2000 रुपए का लगभग तेल पी जाता है पूरे दिन में।
हाँ जी हाँ जी।
और इतने में आप कितनी लकड़ी को क्रश कर देते हो?
पचास क्विंटल,
50 क्विंटल तक जो लकड़ी है, 50 से 100 के बीच में आप उतनी क्रश कर दें।
पचास सौ क्विंटल, पचास तो ही है, सौ मान के चल।
100 मैक्सिमम होगी, 50 मिनिमम है ही है।
हाँ जी हाँ जी हाँ जी
इतने तक लकड़ी जो है ये क्रश कर देते हो आप रोज की।
हाँ जी हाँ जी। कोई नहीं।
और इस मशीन से जुड़ी हुई कोई अगर और भी जानकारी भाई चाहता है तो हमारे कमेंट सेक्शन में बता दे, ताकि हम सारी जानकारी जो है किसान भाइयों तक जरूर दे पाए। तो नमस्कार दोस्तों।